गाजियबाद के नई बस्ती इलाके में कारोबारी सतीश गोयल और उनके परिवार के छह लोगों की हत्या केस में ड्राइवर को दोशी करार दिया गया है कोट ने दोशी राहुल को फांसी की सजा सुनाई है साथ ही कोट ने एक लाक रुपे का जुर्माना भी लगाया है 21 मई 2013 की रात खल चुरी कारोबारी सतीश गोयल पतनीस मंजु गोयल बेटे सचिन गोयल सचिन की पतनी रेखा बेटे बेटी अमन मेगा और हनी की हत्या कर दी गई थी एक ही परिवार के साथ लोगी खौफनाक हत्या से पूरा इलाका सेह मुथा था 21 मई 2013 की रात को राहुल बर्मा के दौरा साथ जनों की हत्या करी गई जिसका आज जजमेंट आया है 9 साल के बाद आज जीत हासिल करी है आज हमने आज कोर्ट ने बिल्कुल न्याय दिया है जो में न्याय की तपिक्षा थी 9 साल 2 महीने हो गई दरसल दोशी राहुल को घर में बड़ी संख्या में कैश होने की आशंका थी और वो लूट के इरादे से रात को घर में गुसा था इसी दोरान उसने साथ लोगों की बेहरहमी से हत्या कर दी जिसके बाद पुलिस ने कारवाई करते हुए राहुल को ग्रफतार कर लिया था और अब 9 साल बाद कोड ने राहुल को फासी की सजा सुनाई है इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर